सो गाइज, Ajay Devgun की Sport Drama फिल्म Maidaan देखी मैंने थिएटर्स में। शाम का शो था एंड अच्छी खासी भीड़ आई थी ये Movie देखने। तो कैसी है ये Movie, आइए बात करते हैं। वेल हेलो, मेरा नाम है योगी और हमारी मुलाकात बार बार होगी। देखो, पहले ही बता दूं कि Movie 3 घंटे की है। जहां आजकल मूवीज 2 घंटे 2.5 घंटे में खत्म हो जाती है, वहां कंटेंट ड्रिवन फिल्म्स जो होती है वो थोड़ा लंबा टाइम ले ही लेती है। लाइक एनिमल Movie लंबी थी और लंबी चली। कंटेंट देखने में अगर मजा आ रहा है तो लोगों को फर्क नहीं पड़ता Movie 2 घंटे की है कि 3, वो बस एंजॉय करना जानते हैं। एंड जितनी भी ऑडियंस मेरे साथ शो में थी, हर बार हर डायलॉग में हर गोल में तालियां बजा रही थी, सीटियां बजा रही थी। एंड मैंने भी ये Movie ऑनेस्टली एंजॉय की है। स्पेशली धीरे धीरे बिल्डअप होते होते स्लोली सेकेंड हाफ के बाद जो फिल्म ने अपना कदम फास्ट मोड में रखा है ना, आप नाखून चबाओगे, आप अपने सीट पर बैठे बैठे खड़े हो जाओगे, आप चीयर करोगे, तालियां बजाओगे। इतना इंटेंस एंड ग्रिपिंग है सेकेंड हाफ के बाद वाला पूरा 30-40 मिनट। इवन फर्स्ट हाफ में भी कुछ मैचेस है, छोटे छोटे ही है, बट इस तरह से उन मैचेस को शोकेस किया है कैमरा मूवमेंट के साथ कि आप भी उस मैच का हिस्सा बन जाते हो। ये film actually sport drama film तो है ही, लेकिन एक बायोपिक भी है मिस्टर सैयद अब्दुल रहीम जी की, जिन्होंने इंडियन टीम को 1952 से 62 में कोच किया था। And that era count as the golden era of football, क्योंकि उस टाइम Football एशिया कप में इंडिया ने गोल्ड जीता था। एंड इवन मुझे भी ये पता नहीं था कि हमारे Indian Football टीम ने भी गोल्ड कभी जीता होगा, but thanks to this film कि इन्होंने इस लेवल पर इस टॉपिक को सामने लाया। साला ऐसा प्राउड लग रहा था ना जब वो Movie में देख रहा था। इस Movie में एक अंडरडॉग टीम की जर्नी दिखाई गई है जो स्ट्रगल करते करते चैंपियन बनी, जिसमें हर किसी एक्टर ने कमाल काम किया है। And hats off to the casting, every character played their role perfectly. आप इमोशनली जुड़ जाओगे उनके स्ट्रगल के साथ, इवन उनके अचीवमेंट्स के साथ। एंड एक्टिंग की बात हो ही रही है तो स्पेशली Ajay Devgun ने इस Movie को पूरा अपने कंधों पर उठा रखा है भाई। और तड़का लगाते हैं Gajraj Rao in negative role, भाई गजब। बात अगर इसमें दिखाए गए Football खेल की करे तो बहुत दिनों बाद मैं कोई ऐसी स्पोर्ट्स Movie देख रहा हूं जहां हर Football मैच के सीन को इतना इंटेंसिवली शूट किया गया है ना भाई। Cinematography wise you will love every matches, even if you don't like football. ये Movie देखो, Football से प्यार हो जाएगा तुमको। एंड I request कि जितना बड़े पर्दे पर देख सकते हो इस Movie को देखना, Football मैच को देखने का अलग ही मजा आपको आएगा। And not even only football matches, 60s में जिस तरह से वो खेल खेला गया, वो 60s का environment, costume design, prop design, colour tone, they all are like retro spectacle for me and it feels fresh on the big screen. And I think कि Ajay Devgun की पहली ही ये Sport Drama फिल्म है जहां कोच का रोल इन्होंने बखूबी निभाया है। प्रियमणि ने उनकी वाइफ का रोल किया है जो हमेशा उनको सपोर्ट करती है, चाहे वक्त अच्छा हो या बुरा। And she has done a fabulous job. Specially उनकी इंग्लिश आपको हंसाएंगी जरूर। इस फिल्म को ZEE5 के साथ प्रोड्यूस किया है Boney Kapoor ने एंड डायरेक्ट किया है अमित शर्मा ने। Music दिया है AR Rahman साहब ने। एंड Music से याद आया भाई, BGM, जब जब मैच हो रहे हैं ना, पीछे BGM सुनना आप, स्पेशली लास्ट में। वो बीजीएम उस हर मैच की इंटेंसिटी और भी ज्यादा बढ़ा देता है। I can say one of the best BGM of sports drama by AR Rahman sir. Film pure family friendly है भाई, Ajay Devgun की फिल्म है तो फैमिली फ्रेंडली तो होनी ही है, तो पूरे फैमिली के साथ आप जा सकते हो इस फिल्म को देखने। हाँ, स्टार्टिंग में you can feel it कि हाँ भाई थोड़ी लंबी Movie है, but it actually require that pace to understand the scenario of struggle they gone through. बाकी second half will blow your mind भाई। सो ओवरऑल देखते हुए मैं दूंगा इस Movie को 4 आउट ऑफ 5 स्टार। इसे देखना जरूर थिएटर्स में सबके साथ। मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय।